हेलो दोस्तों and welcome to the channel. दोस्तों आपको जैसे पता है कि हम Electromagnetic Induction पे डिस्कशन कर रहे हैं और Electromagnetic Induction में हमने पिछले लेक्चर तक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर तक आ चुके थे, जिसमें हमने प्रूव कर लिया था कि what is the magnetic flux inside the coil which is coil which is travelling translational in uniform magnetic field. अब हमारा इस साल का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, क्योंकि इसके बाद का बहुत सारा टॉपिक क्या हो चुका है बेटा, रिड्यूस हो चुका है। तो सबसे पहले ये एक आप बात, बात ध्यान में रख लीजिए कि ये जो क्वेश्चन है ये इस साल exam में आ सकता है, क्योंकि ये इस साल ऐड हुआ है टॉपिक। ये जो क्वेश्चन है ये इसी साल ऐड हुआ है, सिंपल टॉपिक है और हमें कैलकुलेट करना है motional EMF in rotating bar, यानी ये रेड कलर की magnetic field है। इस magnetic field में एक बार है जो रोटेट हो रहा है, ब्लैक कलर का जो rod मैंने निकाला है दैट इज बार, वो रोटेट हो रहा है, उसमें कितना EMF इंड्यूस हो रहा है उसका हमें कैलकुलेशन कर रहा है। बहुत ही आसान सा टॉपिक आएगा। क्वेश्चन ऐसा आ सकता है, derive an expression for the total EMF induced in a conducting rotating rod. ये मेरे हिसाब से इस साल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये इस साल ही ऐड हुआ है और इस ऐड होने के बाद इस पे ज्यादा कोई क्वेश्चन, पहले इस ये टाइप का क्वेश्चन हमारे exam में नहीं आता था। तो ये इजी भी क्वेश्चन है और नया भी है, इसलिए ये exam में आ सकता है। अब हमें क्या करना है, क्या हो रहा है यहाँ पे देखिए। यहाँ पे ये जो ग्रीन कलर का टॉप ये दिख रहा है कि नहीं, ये समझ लीजिए ब्लैक कलर का तो हमारे पास rod ही है। ये जो ग्रीन कलर का डॉट है ये हमारा पाइवोट है, पिवोट कहते हैं, कोई पाइवोट कहते हैं, पिवोट या पाइवोट यानी क्या कि जिसके इर्द गिर्द rod घूमेगा। यानी जैसे मेरा ये हाथ का एक पॉइंट है और ये rod ऐसा घूम रहा है, यानी इस मेरे हाथ इस पॉइंट को आप क्या कहेंगे, पाइवोट कहेंगे, कि इसके इर्द गिर्द ये क्या करेगा, rod घूमेगा। यानी ये rod इस magnetic field में ऐसा घूमने वाला है। ओके, तो समझ लीजिए v is the velocity. V कौन सी वेलोसिटी हो गई, अगर ये ऐसा घूम रहा है बेटा तो v कौन सी वेलोसिटी हो गई, लीनियर वेलोसिटी हो गई ना। V, v कौन सी वेलोसिटी बन गई, लीनियर वेलोसिटी बन गई। तो सर्कुलर मोशन का भी फॉर्मूला लगेगा यहाँ पे, क्योंकि एंगल डिस्क्राइब होगा। तो v is equals to r omega, r ये रेडियस, इसके इर्द गिर्द ये घूमेगा, तो r is the radius. तो ऐसे बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक इसमें आने वाले हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं। तो पहले हम क्वेश्चन तो आप लिख ही लीजिए और हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। एग्जाम्पल बहुत ही बहुत ही बहुत ही आसान है, अगर आपको समझ में आ जाए, ज्यादा बड़ा भी नहीं है, तो सब साथ में ही रहेंगे। चलिए लिखना शुरू करते हैं, मेरे साथ में ही लिखेंगे बेटा सब, हम ध्यान रखेंगे। Consider a conducting bar which is rotating around point P in B is uniform magnetic induction. अब हम क्या कंसीडर करेंगे, एक स्मॉल सेक्शन डी आर कंसीडर करेंगे। यानी अब हम क्या लिख सकते हैं, मेरे साथ में ही देखिए, consider Consider a small element, element dr. अब स्मॉल एलिमेंट dr हमने क्यों कंसीडर कर लिया है और कहां पे है dr? At distance r from P पकड़ लेंगे। It is at a distance r from P, यानी ये डिस्टेंस P से r तक का डिस्टेंस हमारे पास कितना, P से इस यहां तक dr तक का डिस्टेंस हमारे पास r आ गया। और V कंसीडर करेंगे, V it is the linear velocity, और ये सर्कल रोटेट होगा तो ओमेगा क्या हो जाएगी, एंगुलर वेलोसिटी। ओके, तो हमें यहां पे कैलकुलेट करने के लिए अगर ये dr in small element dr, let dE is the small induced EMF. अगर D, dr small है तो dE भी कैसा है, स्मॉल ही है। Dr, dr में dE induce हो गया, फिर उसको इंटीग्रेट कर लेंगे। ओके, तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है बेटा, हमारा फॉर्मूला कल, कल के एक्सप्रेशन में हमारा फॉर्मूला क्या था, E is equals to B L V. अब यहाँ पे मुद-, यहाँ पे मुद्दा क्या है, L यानी पूरा rod तो हम ले ही नहीं रहे हैं, because L is the length of rod, यानी rod का L is equals to length पकड़ लीजिए, तो L कट हो जाएगा, हमारे पास rod का लेंथ कितनी आ गई, R आ गई। ओके, तो R भी नहीं है, हम सिर्फ किसको कंसीडर कर रहे हैं, dr को, तो B D R into V, यानी इसे हम कह सकते हैं B V into D R। कैसे आया, क्योंकि हम क्या लिख रहे थे B L V, L के बजाय के क्या आ गया हमारे पास डी आर। ओके, तो ये हम डी ई की वैल्यू यहां पे क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं इजीली। तो हम लिखेंगे here dE can be given as, can be given as dE is equals to क्या लिख लिया, B dot V into dr. This is our equation number 1 बेटा। कैसे है, B L V के हिसाब से आ गया। तो इसे ही अगर हमने इंटीग्रेट कर लिया, यानी क्या लिखा, the total EMF in rotating rod can be calculated by integrating the term, by integrating, by integrating D, यानी टोटल induced EMF हम लिख सकते हैं बेटा, total Induced EMF is equals to E is equals to integration of क्या हो गया, डीई हो गया। बस यही वैल्यू निकालनी है। अब इंटीग्रेशन को ध्यान से देखिए, E is equals to integration of DE की वैल्यू क्या डाल दी, B V into D R. Okay, but, but V है, V कौन सी वेलोसिटी है, लीनियर वेलोसिटी है, बट हम क्या लिख सकते हैं, but V is equals to R omega. ये कहां से आया, V कौन सी वेलोसिटी थी हमारी, लीनियर वेलोसिटी थी, और linear velocity is equals to R omega कौन सा फॉर्मूला है, सर्कुलर मोशन का पहला फॉर्मूला, ट्वेल्थ का फर्स्ट फॉर्मूला आता है, तो हम उसे लिख, लिख लेंगे E is equals to integration of B into R omega into D R. Okay, B into R omega into D R. अब यहां पे ओमेगा कांस्टेंट है तो साइड में लिखेंगे, देखिए E is equals to integration, जो कांस्टेंट है जो इंटीग्रेट नहीं हो सकता उसे बाहर निकाल लेंगे, ओमेगा B कांस्टेंट है तो B omega integration of R into D R बन गया, integration of R D R. अब हमें और R का हम कहां से इंटीग्रेट कर रहे हैं, बिटवीन जीरो टू एल, क्योंकि R की मिनिमम वैल्यू है जीरो, मैक्सिमम वैल्यू है एल। ओके, तो हम यहां पे कैलकुलेट करने के लिए E is equals to B omega R D R का इंटीग्रेशन क्या आ गया, आर स्क्वायर बाय टू, जिसकी लोअर लिमिट है जीरो, अपर लिमिट है एल। ओके, यानी एक बार वैल्यू क्या आ जाएगी एल, एक बार वैल्यू आ जाएगी जीरो। इंटीग्रेशन तो आपको सॉल्व करते आता है, लेकिन फिर भी यहाँ पे एक स्टेप में मैं सॉल्व कर ही देता हूं। E is equals to B omega, यानी यहाँ पे क्या बन जाएगा, L square by two minus zero square by two. Okay, L square by two minus zero, यानी माइनस की टर्म लिखने की जरूरत अब नहीं है, यानी E is equals to क्या बनेगा, B omega L square by two. और हमारे पास यहाँ पे एक्सप्रेशन आता है बेटा फाइनल, जो हम निकाल सकते हैं कि EMF induced it is given by half of B omega L square, where L it is length of rod, omega कौन सी velocity, angular velocity, B is magnetic induction, half is constant. अब आप इस एक्सप्रेशन को एक बार मेरे साथ फिर से देखने की कोशिश कीजिए, आसान हो जाएगा। यहां पे तक हमें एक्सप्रेशन आना है तीन मार्क के लिए। हमें क्या पूछा गया है कि अगर ये rod है और ये uniform magnetic field में क्या हो रहा है, रोटेट हो रहा है, if it is rotating in a uniform magnetic field, तो इसके अंदर कितना मैग्नेटिक फ्लक्स डिवाइड होगा और मैग्नेटिक फ्लक्स के साथ साथ कितना EMF इसमें क्या हो जाएगा, इंड्यूस हो जाएगा। तो EMF इंड्यूस होने के लिए देखिए ये फॉर्मूला तो आपका आपके दिमाग में होना चाहिए E is equals to B L V. Okay, ये फॉर्मूला तो आपको EMF का फॉर्मूला हमने पिछले एक क्वेश्चन में निकाल लिया, डिस्क्रिप्शन में उसकी भी हमने लिंक दे दी है। तो हमने क्या कंसिडर कर लिया, rod कंसिडर कर लिया जो इस पॉइंट पी के इर्द गिर्द घूमेगा, ऐसे समझ लीजिए ये पॉइंट पी है और इसके इर्द गिर्द ये घूमने वाला है। अब देखिए आप, मैं इसको इसलिए ऐसा कर लिया, समझ लीजिए मैंने एक सेक्शन कंसीडर कर ली, ये ऑरेंज सेक्शन, ये हो गया मेरा डी आर बेटा, ये मेरा डी आर बन गया ऑरेंज सेक्शन। अब इसे इधर मैं क्या करूंगा, रोटेट करूंगा, यानी सर्कुलर मोशन में परफॉर्म करेगा, यानी सर्कुलर मोशन के फॉर्मूले यहां पे लगेंगे। अब सेंटर से डी आर तक का डिस्टेंस है आर का, ओके, तो मेरा डीई पे यहां पे अगर डी आर पे जितना EMF इंड्यूस होने वाला है उसको मैंने कंसीडर कर लिया D, small element small EMF, तो डीई को दे दिया क्या, बी एल वी होता है, तो बी वी और एल पूरा rod नहीं लिया है, सिर्फ क्या कंसीडर किया है डी आर, तो डी आर पकड़ लिया। ओके, तो ये सेक्शन आ गया वन। अब यहां पे मुझे क्या करना है, मुझे जैसा डी आर पे कैलकुलेट करना था वैसे पूरे स्ट्रक्चर में कैलकुलेट करना था, from zero to L, from integrating D from, यहां पे लिख लेते हैं फ्रॉम लेंथ जीरो टू एल, ये भी लिख लिया, यानी और भी क्लियर कर लिया। जीरो टू एल हम लेके गए उसको, तो कैसे, तो इंटीग्रेशन ही करना है बस, इंटीग्रेशन ही इजीली सॉल्व करना है। क्या है, B V into D R, V तो वी को हमने क्या लिख लिया, आर ओमेगा। क्यों लिख लिया बेटा वी को R omega, because we have to calculate that integration, और वहां पे अगर आर आ जाएगा तो इंटीग्रेशन आसानी से निकलेगा। तो B R omega into D R, B omega बाहर निकल गए, कांस्टेंट है, इंटीग्रेशन नहीं निकलेगा। R D R, where R value, value of R ranges from zero to L. ऐसे इंटीग्रेशन हमने ऑसिलेशन में भी सॉल्व किया, बहुत बहुत जगह पे सॉल्व किया, X D X V D V. तो यहाँ पे आर डी आर है, तो R square by two, lower limit is zero, upper limit is L. Upper limit minus lower limit, that is L square by two minus zero square by two, zero square by two लिखने की जरूरत नहीं है। तो E is equals to B omega L square by two, half L square by two को प्रॉपरली हाफ लिख लिया, और E is equals to half of B omega L square, where B is the magnetic field और magnetic induction, omega is the angular velocity and L it is considered to be the length of the complete rod which is rotating inside the uniform magnetic flux और uniform magnetic induction. Okay बेटा, आ गया। बहुत ही आसान एक्सप्रेशन था, लेकिन और मैंने बताया भी आपको बहुत ही आसान तरीके से, तो इसे लिख लीजिए एक बार, हमारे चैनल को सब तरफ भेज दीजिए बेटा, क्योंकि बहुत लोगों हैं और आप सबका सपोर्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है अब हमारे लाइफ में भी। तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, पढ़ते रहिए बेटा। इसके ज़्यादा अब जो टॉपिक बचे नहीं है, क्योंकि बहुत सारा टॉपिक twenty one, two thousand twenty one के exam के लिए कट हो चुका है, और अगर वो कट हो चुका है तो वो हमें अभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जब ज़रूरत होगी तब हम उसे ज़रूर पढ़ेंगे। ओके, तो ये दोनों एक्सप्रेशन मुझे लिख के भेजिए और बेटा पढ़ते रहिए, मैं पढ़ाता रहूँगा। Thank you.